हेलो फ्रेंड, कैसे हो सभी? आप देख रहे हो डिफरेंट यूनिक क्लासेस, जहां पर आपको मैथ के सवालों को सबसे अलग तरीके से समझाया जाता है। दोस्तों आज हम सीखेंगे simple interest. बहुत ज़्यादा इजी है, बट इसमें लोग बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन हो जाती है। क्वेश्चन में देखो कह रहा है आपको, सबसे देखो कोई भी मैथ का क्वेश्चन हो, आपको सिर्फ एक काम करना है, क्वेश्चन को बहुत अच्छे से पढ़ना है, उसको समझना भी है। क्वेश्चन में कह रहे हैं दो हजार रुपये कितने समय में, दो हजार रुपये का कितने समय में एक हजार रुपये पांच परसेंट वार्षिक दर से ब्याज बनेगा। क्वेश्चन को बहुत अच्छे से समझो कि यहाँ पर आपको जो क्वेश्चन में दिया हुआ है दो हजार रुपये ये क्या है और एक हजार रुपये ये क्या है। देखो यहाँ पर जो मूलधन है ना, मूलधन आपका दो हजार रुपये, क्योंकि जो मेन वैल्यू होती है वो आपका होता है मूलधन। और यहाँ पर कह रहे हैं कि दो हजार रुपये किसी ने लिए हैं, अब उसको हजार रुपये ब्याज के रूप में कितने टाइम बाद देना पड़ेगा, और जो ब्याज की दर है वो पांच परसेंट है। फिर से क्वेश्चन को समझ लो कि पांच परसेंट ब्याज लग रहा है, उसने दो हजार रुपये लिए और पांच परसेंट क्या लग रहा है उस पर ब्याज। और कह रहे हैं क्वेश्चन में कि कितने समय में ब्याज हजार रुपये बन जाएगा पांच परसेंट के। तो इस तरीके कोई भी सवाल हो, आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको इसके जो दो हजार है इसको लिखना है आपको हंड्रेड परसेंट। आप फॉर्मूला भी यूज करके कर सकते हो, बट अगर आप इसको बेसिक से समझ लोगे तो आप इसको, इसको अपने माइंड में भी कैलकुलेट कर लोगे और कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी इसमें। अदरवाइज आप फॉर्मूले में आपको प्रॉब्लम कहीं ना कहीं आएगी। समझो बात को, कह रहे हैं कि दो हजार रुपये और जो मूलधन होता है वो हमारा होता है हंड्रेड परसेंट, इस पर कितना ब्याज लग रहा है, पांच परसेंट वार्षिक दर है। तो दो हजार रुपये का पांच परसेंट कितना आएगा आपका, सौ रुपये। पांच परसेंट की ट्रिक होती है, दस का डिवाइड देने से आपका दस परसेंट आ जाता है, फिर आप उसका हाफ कर दोगे तो इस तरीके से आप अगर ट्वेंटी का डिवाइड लगाओगे तो आपका कितना रहेगा फाइव परसेंट। तो इसमें ट्वेंटी का डिवाइड दो आप कितनी बार जाएगा, फाइव बार। इसमें ट्वेंटी का डिवाइड दोगे तो आपका कितना जाएगा, हंड्रेड बार। तो आपका निकल के आ गया पांच परसेंट बराबर सौ रुपये। और ये आपको देर लग रहा है एक वर्ष में, है ना। अब आप सवाल को पढ़ो फिर से। सवाल में कह रहे हैं दो हजार रुपये का कितने समय में हजार रुपये ब्याज बनेगा और वार्षिक दर है वो पांच परसेंट है। आप यहाँ पर देखो दो हजार रुपये का पांच परसेंट कितना आ रहा है, सौ रुपये, और ये लग रहा है आपको एक वर्ष में, ठीक है। बट आपसे क्या कह रहे हैं ये हजार रुपये कितने समय में बनेगा। जब सौ रुपये एक वर्ष में है तो दो वर्ष में कितना होगा, दो सौ रुपये, तीन वर्ष में तीन सौ रुपये। इस तरीके से आप इसमें निकाल सकते हो, हजार रुपये आपके बनेंगे टेन ईयर में।
तो इस सवाल को आप अपने माइंड में भी कैलकुलेट कर सकते हो। कैसे कैलकुलेट करोगे कि 2000 का आपको निकालना है 5%, तो 2000 का 5% कैसे निकालोगे? आप निकालोगे 10% और 10% आएगा आपका 200 रुपये। अब 200 का आप कर दो हाफ, आपका आ गया 100 रुपये और 100 आ गया आपका 5%। तो आपका आंसर आया है कि 5% 100 रुपये लग रहे हैं हमको एक साल में, और हमको देना कितना है 1000 रुपये ब्याज के रूप में। तो इस तरीके से 10 साल के बाद 100-100 करके हम पर कितने लग जाएंगे 1000 रुपये। तो इसका फाइनल आंसर आ जाएगा 10 पर। देखो दोस्तों, मैथ का कोई भी क्वेश्चन हो, आपको सिर्फ करना क्या है, उसको बहुत अच्छे से समझना है। मैथ की यही ट्रिक है, यही सीक्रेट है कि सवालों को बहुत अच्छे से पढ़ो कि जिससे आपको सवाल समझ में आ जाए। अगर आपको सवाल समझ में आने लगे तो आप मैथ का हर सवाल को बहुत जल्दी इजीली अपने माइंड में भी कैलकुलेट कर लोगे। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आपको भी कोई प्रॉब्लम है मैथ की तो आप पूछ सकते हो। ओके।